Episode ten की शुरुआत में दिखाया जाता है, नोवा कॉन्टेस्ट का विनर का अनाउंसमेंट हो रहा होता है। वहाँ पे फैट और Phob के साथ ड्रीम और लक भी आए हुए हैं। कार्टून डिज़ाइन में ड्रीम विनर नहीं होती है और ना ही फैट शॉर्ट फ़िल्म डिपार्टमेंट में, तो वो दोनों थोड़ा अपसेट हो जाते हैं। फिर फैट और Phob को फैट के रूम में दिखाया जाता है। फैट कहता है, मुझे लगता है ये अजीब था, उनके पेरेंट्स गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं और जिनके बैकअप से वही लोग जीते हैं, हमारे जैसे लोगों को कोई भी मौका नहीं मिलता। Phob कहता है, मुझे लगता है अभी तुम मुझसे ज़्यादा इस प्रॉब्लम में अटके हुए हो। फैट कहता है, क्या तुम इस प्रॉब्लम में अटके हुए नहीं हो? Phob कहता है, मैं हूँ। फिर वो फैट के गाल पे किस करता है और कहता है, तुम पे अटका हुआ। फैट कहता है, मेरा मतलब है नोभा। Phob कहता है, छोड़ो ना, एटलीस्ट लोगों ने तुम्हारा काम देखा, कभी-कभी हमें अपना असली रूप दिखाने के लिए जगह चाहिए होती है। फैट कहता है, तुम ठीक कह रहे हो। Phob कहता है, ये शायद कुछ ऐसा है जिसे हम बदल नहीं सकते, लेकिन तुम अभी भी जी रहे हो, इसीलिए मैं इसे तुम पे छोड़ के जा रहा हूँ। फैट कहता है, मैं ट्राई करूँगा। फिर वो दोनों थोड़ा क्लोज आते हैं। फैट कहता है, तो फिर अब दूसरों को अपना असली रूप दिखाने के लिए खुद को थकाने की जरूरत नहीं है। Phob कहता है, क्या ये इतना थका देने वाला है? फैट कहता है, नहीं, ये ऐसा है कि तुम्हें चादरों से ढकने की जरूरत नहीं है दूसरों को साबित करने के लिए कि तुम तैर सकते हो। फिर Phob को ब्लैंकेट उड़ा देता है और कहता है ऐसे। फिर Phob ब्लैंकेट से बाहर आता है और दोनों एक दूसरे को देख रहे होते हैं। फिर फैट Phob के दिल पे हाथ रखता है। फिर दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। फिर फैट Phob के ऊपर चढ़ जाता है और दोनों एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं और फिर वो लोग ब्लैंकेट ओढ़ा लेते हैं। फिर दिखाया जाता है दोनों के बीच में सब कुछ हो गया होता है। Phob कहता है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ फैट। फैट कहता है, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। फिर वो Phob को किस करने जाता है तो Phob को कुछ महसूस होता है। फैट कहता है, तुम ठीक हो? Phob कहता है, हाँ मैं ठीक हूँ। तभी उसे अंकल नोंग की बातें याद आती है कि तुम अपने सबसे बड़े बाधा से मिलने वाले हो। फिर Phob को घर के गेट के सामने दिखाया जाता है और गेट के बाहर बहुत सारे भटकती हुई आत्मा होते हैं। तभी Phob देखता है कि वो भी उनमें से एक बन गया है और वो डर जाता है और ये सीन यहीं पे कट हो जाती है। फिर फैट गार्डन में बैठा हुआ होता है। Phob उसके पास आता है और उसे एक वैक्स देता है। वो उसे फैट के बालों में लगा देता है। फिर कहता है, अगर तुम रेडी हो तो चलो। फैट कहता है, कहाँ? Phob कहता है, आज के दिन को स्पेशल बनाने के लिए। फिर Phob फैट को छत पे ले जाता है और कहता है, आसमान साफ है तो मैं तुम्हारे साथ सितारों को देखना चाहता हूँ। फैट कहता है, क्या तुम पागल हो? Phob कहता है, वेल मैं कुछ अलग करना चाहता था, बैठो।
और फॉब ने बहुत ही सुंदर से सब कुछ अरेंज किया हुआ होता है। फिर वो लोग बैठते हैं और फॉब कहता है, मैं सिर्फ उस टाइम को स्पेशल बनाना चाहता था जो हमारे पास बचा है। फैट कहता है, ज़रूर लवर बॉय। फॉब कहता है, तुम हमेशा मुझे टीज करते हो, जो रोमांटिक मूड मैंने बनाने की कोशिश की थी वो खत्म हो गया। फैट कहता है, ठीक है, मैं तुम्हें और टीज नहीं करूँगा, तो आज तुम मुझे सितारे दिखाने के लिए क्यों लाए हो? फॉब कहता है, मैं नहीं जानता अब से मेरा रास्ता मुझे कहाँ ले जाएगा। फिर वो दोनों लेट जाते हैं। फॉब कहता है, क्या तुमने कभी उन क्लिक्स के बारे में सुना है जिसे लोग कहना पसंद करते हैं कि जब कोई मर जाता है तो वो सितारा बन जाता है? मुझे नहीं पता ये सच है या नहीं, लेकिन मैं आशा करता हूँ कि ये सच हो। जब मैं तुम्हें मिस करूँगा मैं नीचे देखूंगा, और जब तुम मुझे मिस करोगे तुम ऊपर देखना। फैट कहता है, फॉब, जब तुम एडल्ट हुए थे तब अगर तुम्हें चुनना पड़ता तो तुम किस तरह का एडल्ट होना चुनते? फॉब कहता है, मैंने इस बारे में सोचा है और मैं अपना क्लोथिंग ब्रांड खोलना चाहता, लेकिन ये एक नॉर्मल पर्सन के लिए बहुत मुश्किल है। फिर फैट से पूछता है, तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में? फैट कहता है, ऑनेस्टली कुछ भी नहीं। फॉब कहता है, ये अजीब नहीं है और कोई बड़ी बात भी नहीं है। और दूसरे चीज़ों का क्या? क्या तुमने फैमिली के बारे में सोचा है? फैट कहता है, तुम क्यों पूछ रहे हो? फॉब कहता है, मैं जानना चाहता हूँ। फैट कहता है, मैंने सोचा है फैमिली और तुम। फॉब कहता है, क्या सोचा है, बोलो मुझे। फैट कहता है, जैसे जब मैं हर सुबह नींद से जागूं, मैं तुम्हें देखूं नॉर्मल कपल की जैसे। फॉब थोड़ा अपसेट हो जाता है फैट के लिए। फैट कहता है, मैं ठीक हूँ, अभी हम भूतों के जैसे हैं, सब जानते हैं कि हम हैं, लेकिन कोई हमें स्वीकार करने की परेशानी नहीं उठाते। फॉब कहता है, फैट, मेरा सपना भी तुमसे अलग नहीं है। मैं हर रोज तुम्हारे साथ नींद से जगना चाहता हूँ और तुम्हारा प्रेमी बन के रहना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे साथ खुश हूँ, हालांकि ऐसा सच में नहीं हो सकता। तुम्हारा क्या सोचना है? फैट कहता है, हाँ। फिर फॉब फैट को एक रिंग पहना देता है और वो दोनों किस करते हैं। अब और 22 घंटा बाकी है फॉब के पास। रात को फॉब और फैट सो रहे होते हैं। फैट नींद में होता है और फॉब जगा हुआ होता है। फॉब फैट के गाल पे हाथ रख के कहता है, फैट तुम्हें जीना होगा, और उसे किस करता है। फिर कहता है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ फैट, और वहाँ से उठ के चला जाता है। फिर नेक्स्ट डे वो ड्रीम के घर पे जाता है। ड्रीम कुछ पढ़ रही थी। फॉब कहता है, तुम उनके लेटर पढ़ रहे हो, तुम उन्हें मिस कर रहे हो। ड्रीम कहती है, नहीं, मैं सिर्फ कंफ्यूज्ड हूँ, मुझे नहीं पता मैं उनके प्रति कैसा महसूस करती हूँ। मैं नहीं भूल सकती उन्होंने मेरे और मेरे मॉम के साथ क्या किया था।
फॉब कहता है, इट्स ओके, ये तुम्हारी गलती नहीं है कि तुम इस तरह से फील करती हो। मैं भी नहीं भूल सकता मेरे डैड ने मेरे और मेरी मॉम के साथ जो किया था, लेकिन तुम्हें खुद को संभालना होगा। ड्रीम कहती है, मुझे सिर्फ फील होता है, मैं उनके जैसा नहीं बनना चाहती। फिर फॉब से कहता है, तुम्हारा क्या, इस तरह से निकले हो? कोई भटकती हुई आत्मा ने तुम्हें नहीं खींचा? फॉब कोई जवाब नहीं देता है तो ड्रीम फिर से पूछती है, फॉब क्या तुम ठीक हो, क्या हुआ? फॉब कहता है, बस आखिरी बार तुमसे हेल्प चाहिए। ड्रीम कहती है, क्या है? फॉब कहता है, मैं चाहता हूँ अब से तुम फैट का ख्याल रखो। ड्रीम कहती है, क्यों? मुझे लगा था तुम्हारे पास टाइम बचा है। फॉब कहता है, मैं तब तक इंतज़ार नहीं कर सकता। ड्रीम कहती है, क्या तुम गुड बाय कह रहे हो? फॉब कहता है, अभी नहीं, अगर मेरा टाइम खत्म होने तक मैं उसके साथ रहा तो मैं बन जाऊंगा। ड्रीम कहती है, मैं तुम्हें समझ सकती हूँ, लेकिन क्या तुमने फैट को ऐसे छोड़ के जाने के बारे में सोचा है? फॉब कहता है, एटलीस्ट जब अलग होंगे मैं फैट और मेरा सच एक्सेप्ट कर पाऊंगा। ड्रीम कहती है, तुम कहाँ जाओगे? फॉब कहता है, मैं नहीं जानता, लेकिन चिंता मत करो, मैं अपना ख्याल रख सकता हूँ। ड्रीम कहती है, लेकिन मुझे लगता है अगर फैट को पता चलेगा वो ऐसा होने नहीं देगा। फॉब कहता है, इसीलिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ ड्रीम, क्या तुम मेरे लिए उससे कहोगे कि मैं क्या करने की सोच रहा हूँ? और अगर वो मेरा हेल्प करना चाहता है तो उसे मेरा ये सच एक्सेप्ट करना होगा। थैंक यू ऑलवेज मेरा हेल्प करने के लिए। मैं सच में बहुत खुश हूँ कि मैंने तुम्हारे जैसा नया फ्रेंड बनाया है। ड्रीम कहती है, मैं भी खुश हूँ कि मैं तुमसे मिली, फिर मिलेंगे। फॉब रो रहा होता है। फिर फैट को दिखाया जाता है, उसकी नींद टूटती है तो वो देखता है फॉब उसके पास सोया हुआ है। फिर देखता है वो नहीं है। फिर फैट फॉब को बुलाता है लेकिन उसे कोई जवाब नहीं मिलता। फिर वो नीचे आता है तो देखता है ड्रीम आई हुई है। फैट कहता है, तुम इतनी सुबह यहाँ क्या कर रही हो? तुमने फॉब को देखा क्या? मैंने सुबह से उसे नहीं देखा, मैं नहीं जानता वो कहाँ गया है। तुम मुझे इस तरह से क्यों देख रही हो? ड्रीम कहती है, फैट, फॉब अब कभी भी वापस नहीं आएगा। फैट कहता है, तुम क्या बोल रही हो, मुझे समझ नहीं आ रहा है। ड्रीम कहती है, आज सुबह फॉब मेरे पास आया था और उसने मुझसे कहा कि वो जा रहा है और तुम्हारा ख्याल रखने के लिए। फैट कहता है, मजाक बंद करो और ये बिल्कुल भी फनी नहीं है, फॉब ये कभी नहीं कर सकता, वो बिना गुड बाय बोले नहीं जा सकता। ड्रीम कहती है, अगर वो अपना टाइम खत्म होने तक रुकता तो क्या तुम उसे जाने देते? और अगर तुम उसके साथ लास्ट मोमेंट तक रहते तो वो तुम्हें छोड़ के नहीं जा पाता और तुम भी उसे नहीं छोड़ पाते, क्योंकि तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो। क्या तुम जानते हो वो आखिरी चीज जिसके साथ वो फंस गया है, वो चीज तुम दोनों के बीच में है।
फैट कहता है, क्या तुम ये बोलने की कोशिश कर रही हो कि वो मैं हूँ? ड्रीम कहती है हाँ। फिर कहती है, इसे जाने दो, ये अच्छे के लिए हो सकता है। अब और पाँच घंटा बाकी है फॉब के जाने में। फिर फॉब के डैड को दिखाया जाता है। वो उन तीनों की फोटो देख रहे थे। वहाँ पे फॉब आता है। वो अपने डैड को पुकारता है। उसके डैड मुड़ता है, लेकिन फॉब को देख नहीं पाते। फिर फॉब घर के बाहर आता है तो वहाँ पे कुछ भटकती हुई आत्माओं को देखता है। अब और चार घंटा बचा है फॉब के पास। फॉब गिर गया होता है और आत्माएं फॉब को घिरे हुए होते हैं। फिर वो आत्माएं वहाँ से चले जाते हैं। फॉब उठता है और उसको ब्लैक कपड़े में दिखाया जाता है, कुछ कुछ उन आत्माओं की तरह। उसका शरीर बदलने लगता है। फिर उसे फैट की आवाज़ सुनाई देता है। फैट उसी को पुकार रहा होता है। फॉब वहाँ से भागने लगता है और गिर जाता है। फैट उसे ढूंढ रहा होता है और फैट को फॉब दिख जाता है। फैट ड्रीम को कॉल करता है और कहता है, मुझे फॉब मिल गया है। फॉब उठता है और उसकी आंखें बदल गई होती है। फॉब उठ के वो फिर से गिर जाता है। फैट की नींद टूट जाती है और वो अब तक सपना देख रहा था। वो अपने फोन में उसकी और फॉब की फोटोज देखता है और रो रहा होता है। फिर वो अपने मॉम के पास जाता है। उसकी मॉम उसे उसके डैड की कुछ चीजें देती है और कहती है, जिस दिन से मैंने और तुम्हारे डैड ने रिश्ता तोड़ा है, मैंने खुद तुम्हारी और हमारी फैमिली की देखभाल करने की कोशिश की है और मैंने उन्हें इस घर की हर चीज़ से मिटाने की कोशिश की, लेकिन मैंने तुम्हें कभी नहीं पूछा। इसलिए मैं सोच रही थी कि ये बॉक्स तुम्हें अपने लिए चुनने का अधिकार है। मैंने ऑलरेडी मेरा रास्ता चुन लिया है। अब ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम इसके साथ कैसे निपटना चाहते हो। क्या तुम इसे रखना चाहते हो या मेरे जैसा फेंक देना चाहते हो? फैट रो रहा होता है और अपनी मॉम से कहता है, फॉब अब यहाँ नहीं है, और उसकी मॉम को हक करके रो रहा होता है। उसकी मॉम उसे दिलासा देती है कि मैं तुम्हारे पास हूँ। ये एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इमोशनल है गाइज। फिर फैट के रूम में फैट और फॉब को बैठा हुआ दिखाया जाता है। फॉब फैट का हाथ पकड़ के कहता है, मैंने जो किया उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ फैट। फैट कहता है, इट्स ओके, मैं समझ सकता हूँ। फॉब कहता है, अब से तुम कैसे रहोगे, क्या तुम मुझे जाने दोगे? फैट थोड़ी देर चुप रहने के बाद फिर कहता है, मैं तुम्हें शायद जाने नहीं दे सकता, लेकिन मैं अपनी यादों को संभाल सकता हूँ। मैं उसमें तुम्हें अपने साथ रखूंगा तो मैं जी सकता हूँ। तुम्हें भूलने की कोशिश करना तुम्हें याद करने से ज्यादा कठिन है। फॉब कहता है, तुम मेरे सोच से ज्यादा स्ट्रांग हो। मेरे पास कुछ है जो मैं तुम्हें देके जा रहा हूँ, इसे रख लो, तो जब तुम मुझे मिस करोगे तुम इसके माध्यम से मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। फैट कहता है, वो क्या है? फॉब कहता है, तुम बहुत जल्दी जान जाओगे। फिर कहता है, मैं तुम्हें इस हालत में छोड़ के नहीं जाना चाहता, क्या हमें तुम्हारे सपने में जाना चाहिए? फैट कहता है, नहीं, हमें जागते हुए एक दूसरे को गुड बाय कहना चाहिए। मैं चाहता हूँ तुम एक असली चीज बनो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ।
Phob कहता है, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ फैट। फिर दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। और गाइस इतना दर्द था इस किस में, this is too much, I can't explain it. फिर एकदम से रोशनी हो जाती है और फॉब अदृश्य हो गया होता है और फैट अकेला बैठ के रो रहा होता है। अपने प्यार को हमेशा के लिए खो देना बहुत ही ज़्यादा तकलीफ देता है। फिर फ्लैशबैक में दिखाया जाता है फॉब ने अपना फेसबुक अकाउंट फैट के लैपटॉप में ओपन करके रखा था और एक हार्ट शेप ओरिगामी भी फैट के लिए रखा था। शायद वो इसी चीज़ों के बारे में बात कर रहा था। कहानी प्रेजेंट में आती है। फैट जाके वो सब देखता है और कहता है, तुम हमेशा मेरे साथ रहोगे फॉब। फिर बहुत साल बाद का सीन दिखाया जाता है। फैट अभी एक मिडिल एजेड पर्सन बन गया है। वो अपनी उसी रूम में आता है, सब चीज़ों को देखता है और अपने मन में कहता है, फॉब तुम कैसे हो? क्या तुम ठीक हो? तुम शायद बहुत दूर हो। कुछ चीज़ें अभी भी वैसा ही है जैसा कि तुम्हारा यहाँ रहने के वक्त था। ये कभी नहीं बदलेगा, लेकिन कुछ चीज़ें समय के साथ बदल गया है, जैसे कि मेरा शरीर अब नहीं चल सकता कैंसर के कारण। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैं तुम्हारा सपना सच नहीं कर सका, क्योंकि अन्याय अभी भी मौजूद है। मैंने फाइट करने की कोशिश की, लेकिन आशा करता हूँ कि नेक्स्ट जनरेशन इस फाइट को कंटिन्यू करेगा। मेरा भी एक परिवार था। मैंने एक लेडी से शादी की थी। वो उसी स्कूल में टीचर थी जहाँ पे मैं पढ़ाता था, लेकिन ये नहीं टिका क्योंकि हमारा व्यक्तित्व बहुत अलग था। इसीलिए मैंने सोचा लाइफ पार्टनर ना रहना इतना स्ट्रेंज भी नहीं है। एक साल पहले मेरी मॉम गुजर गई। मेरे लिए वेट करो, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ, हम फिर से मिलेंगे। मैंने हमेशा तुम्हें मिस किया फॉब। फैट की तरफ से प्यार लेना। फिर फैट गेट के बाहर आता है तो वहाँ पे फॉब खड़ा हुआ होता है। फॉब कहता है, बहुत दिनों बाद हम दोनों मिल रहे हैं। फैट कहता है, लेकिन तुम अभी भी हैंडसम हो। फॉब कहता है, समय हो गया है, क्या तुम रेडी हो? और वो अपना हाथ बढ़ा देता है। फिर टीनेजर फैट को दिखाया जाता है। फैट कहता है, मैंने इतने साल वेट किया, ऑफ कोर्स मैं रेडी हूँ। और वो फॉब का हाथ पकड़ता है और वो दोनों चले जाते हैं। और यहीं पे ये एपिसोड और ये सीरीज एंड हो जाती है। तो गाइज ये सीरीज तो एंड हो गया। आप मुझे बताइएगा आपको ये सीरीज कैसा लगा। और चेरी ब्लॉसम का भी अभी सिर्फ दो ही एपिसोड बाकी है, वो भी जल्द ही एंड हो जाएगा। आप मुझे बताइएगा आपको नेक्स्ट कौन से बीएल सीरीज का एक्सप्लेनेशन सुनना है, मैं कोशिश करूंगी वो लाने के लिए। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.